हेलो गाइस, इस वीडियो में हम amlodac tablet पर डिस्कस करने वाले हैं। amlodac tablet के यूजेस क्या है, डोज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। सो गाइस, इस टेबलेट का पूरा नाम है amlodac 2.5। 2.5 इसका इसलिए रखा गया है क्योंकि इसके अंदर आपको amlodipine as a main molecule मिलता है जो 2.5 mg की स्ट्रेंथ में, इसमें आपको 5 mg और 10 mg strength में भी मिल जाएगी। बात करते हैं इसकी प्राइस की, तो ये थर्टी टेबलेट का इसका पूरी स्ट्रिप है जिसकी प्राइस फिफ्टी फाइव रुपीज़ है, मतलब पचपन रुपये में आपको थर्टी टेबलेट मिलती है। सो गाइस, इसे जाइडस कैडिला कंपनी बनाती है। जाइडस कैडिला कंपनी का बहुत फेमस प्रोडक्ट है एम्लोडेक, और ये शेड्यूल एच ड्रग की मेडिसिन है, मतलब आप इसे बिना बिना डॉक्टर की परमिशन के यूज़ नहीं कर सकते हैं और आपको करना भी नहीं है, नहीं तो इससे आपको सीवियर साइड इफेक्ट हो सकते हैं। सो, बात करते हैं amlodac tablet के यूजेस क्या है, डोज डोज क्या है। सो, इसे वैसे नॉर्मली हाइपरटेंशन की बीमारी में प्रिस्क्राइब करते हैं। अगर किसी पेशेंट का ब्लड प्रेशर बढ़ने की बीमारी है, किसी पेशेंट का ब्लड प्रेशर 120 एम एम एच जी से ऊपर जाता है, 130, 140 या 150 तक जाता है, तब उस कंडीशन में डॉक्टर amlodac tablet को प्रिस्क्राइब करते हैं। और अगर किसी पेशेंट को पहले से ही ब्लड प्रेशर की बीमारी दवाई चल रही है, जैसे इनालाप्रिल, लोसार्टन, एटिनोलोल, अगर इनसे भी उनका ब्लड प्रेशर पेशेंट का कंट्रोल नहीं होता है, तब उस कंडीशन में भी डॉक्टर इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। इस टेबलेट को ब्लड प्रेशर हाइपरटेंशन के अलावा हार्ट अटैक में भी इस्तेमाल किया जाता है, स्ट्रोक में भी इस्तेमाल करते हैं, कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ में भी इस्तेमाल करते हैं। कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ का मतलब होता है नसें जो सिकुड़ जाती हैं, अपने ब्लड वेजल्स जिसे आप बोलते हो वो सिकुड़ जाती है, उस कंडीशन को कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ बोलते हैं। और एंजाइना में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, मतलब चेस्ट पेन में, सीने के दर्द में। सो गाइज़, ये इन सारी चीज़ों में एम amlodac tablet का इस्तेमाल किया जाता है। एम्लोडेक करता क्या है, इसके अंदर जो मॉलिक्यूल है एम्लोडिपिन, एम्लोडिपिन एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है और एक एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग है। ये क्या करता है, जब किसी पेशेंट का ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो उसकी नसें सिकुड़ जाती है, उसकी जो ब्लड वेजल्स होती है वो सिकुड़ जाती है, तो एम्लोडिपिन जाकर उन ब्लड वेजल्स को वापस डायलेट कर देता है, वापस रिलैक्स कर देता है, वापस चौड़ा कर देता है, जिसकी वजह से पेशेंट का ब्लड प्रेशर वापस नॉर्मल हो जाता है। बात करते हैं इस टेबलेट के डोज क्या है, तो इस टेबलेट का जो डोज होता है गाइस, वो पेशेंट की मेडिकल कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि पेशेंट का एज, पेशेंट के वेट, पेशेंट का जेंडर क्या है, पेशेंट को कितना ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, किस वजह की वजह से बढ़ रहा है, ये सारी कंडीशन देखने के बाद डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। हालांकि इसे one tablet per day doctor अधिकतर प्रिस्क्राइब करते हैं कि ब्रेकफास्ट से पहले या ब्रेकफास्ट के बाद, लेकिन आपको इसकी आधी टेबलेट पर डे भी और टू टेबलेट पर डे भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। सो गाइस, बात करते हैं इस टेबलेट के साइड इफेक्ट क्या है। हालांकि इसके वैसे साइड इफेक्ट होते नहीं है, लेकिन अगर आप इस टेबलेट को रेगुलर लेते हैं तो हो सकता है पाँव में सूजन आ जाए, थकान सी महसूस हो आपको, पेट में दर्द हो सकता है, चेहरे पर गर्म महसूस हो सकता है, आपका जो हार्ट रेट है इरेगुलर हो सकता है, सर में दर्द हो सकता है, चक्कर आपको इससे आ सकते हैं, नोजिया मतलब घबराहट हो सकती है, वोमिटिंग फील हो सकता है और नींद सी आ सकती है।
घुटनों में और पाँव में सूजन आ सकते हैं। ये इसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट है। अगर इसके अलावा आपको दूसरे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, सीवियर साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो फ़ौरन इस टैबलेट को लेना बंद करें और जाकर जल्दी डॉक्टर के साथ कंसल्ट करें कि हमें ये साइड इफ़ेक्ट हो रहे हैं इस टैबलेट के। बात करते हैं इस टैबलेट के कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है। अगर आपको एम्लोडिपिन से किसी भी टाइप की एलर्जी है तो आप इस टैबलेट को यूज़ नहीं कर सकते हैं, या आप ब्रेस्ट फीडिंग करवाते हैं या दूध पिलाते हैं या प्रेग्नेंट है, या आपको किडनी से या लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, या आप एल्कोहल का कंजप्शन करते हैं, तो इस टैबलेट को लेने से पहले आपको ये सारी कंडीशन डॉक्टर के साथ शेयर करनी है। सो गाइज़, ये कंप्लीट डिटेल हो गई amlodac tablet के बारे में। सो, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video.